हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे DIRECT INDIRECT क्लास फाइव का। और सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए डायरेक्ट और INDIRECT का मीनिंग क्या होता है। डायरेक्ट का मीनिंग होता है मैं डायरेक्टली आपसे बात कर रही हूँ तो ये डायरेक्ट बात है। लेकिन अगर आप किसी और को बताने लगे, अपनी मम्मी को बताने लगे कि मैम ने इस तरीके से समझाया था, या अपने किसी फ्रेंड को समझाने लगे कि मैम इस तरीके से समझा रही थी, तो ये आप इनडायरेक्टली बात बोल रहे हो, मतलब मेरी समझाई हुई बात किसी और को बता रहे हो, that is known as indirect, right. और मैं अगर आपसे डायरेक्टली बात कर रही हूँ तो ये क्या है, डायरेक्ट है, ठीक है। अब इसमें दो चीज़ होती हैं, एक होता है रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग वर्ब होती है और एक होती है रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है। रिपोर्टिंग वर्ब जो होती है मतलब सैड, ये जो होती है रिपोर्टिंग वर्ब होती है, जिसमें हम कहते हैं पूछना, कहना या बताया, मतलब नेहा ने बताया, नेहा ने कहा या नेहा ने पूछा किसी काम के लिए, मतलब ये हमारा सब्जेक्ट होता है। तो इस किस, जिस काम के लिए पूछा है वो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये क्या है हमारी रिपोर्टेड स्पीच, इसको क्या कहेंगे हम, रिपोर्टेड स्पीच। और ये क्या है हमारी रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। दो चीज़ें होती हैं DIRECT INDIRECT में, एक होती है रिपोर्टिंग वर्ब और एक होती है रिपोर्टिंग स्पीच। रिपोर्टिंग वर्ब वो होती है जिसमें हमें पता चलता है कि किसने कहा या पूछा या फिर बताया और क्या बात बताई, मतलब जो मेन सेंटेंस है जो इन्वर्टेड कॉमास में होता है वो क्या होती है, हमारी रिपोर्टेड स्पीच होती है। जैसे कि ये जो, अ, सेंटेंस आप देख रहे हो, Neha said I go to market, मैं मार्केट जाती हूँ, ये क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में है ये वाला जो सेंटेंस है। तो हम इसको क्या करेंगे, पास्ट इंडेफिनिट में चेंज करेंगे। तो हमारी जो फॉर्मेशन होगा, स-, अ, जो फॉर्मेशन होगा वो किस तरीके से होगा वो देखिए आप। नेहा सैड that, मतलब यहाँ से इन्वर्टेड कॉमास हटाइए और क्या लगाएंगे आप, दैट she went. She क्यों लिखा मैंने, क्योंकि जब आप किसी और को बताओगे तो आप आई तो यूज़ नहीं करोगे, राइट। तो हम आई की जगह हमारा जो प्रोनाउन है उसको हम चेंज कर देंगे शी में। और यहाँ पर मैंने शी क्यों लिखा है, ही भी लिख सकती थी, शी इसलिए लिखा है क्योंकि यहाँ पर कौन है, नेहा, तो इसलिए यहाँ पर क्या आया है, शी। यहाँ पर मैंने लिखा है वेंट, जबकि यहाँ पर था गो। तो गो की हमें कौन सी फॉर्म लगानी है, वर्ब की हमें सेकंड फॉर्म लगानी है। तो गो की सेकंड फॉर्म होती है went, go went gone, third form होती है गॉन, ठीक है। तो हमें सेकंड फॉर्म लगानी है और आगे का सेंटेंस हमें एज इट इज़ लिख देना है, to market, she went to market. तो हमारा जो सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट, प्रेजेंट इंडेफिनिट से पास्ट इंडेफिनिट में चेंज हो चुका है, ठीक है। तो सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब जो होती है उसका हमें सेकंड फॉर्म लगाना होता है। नेक्स्ट है आपका Anita said I write in the evening. तो हम यहाँ से इन्वर्टेड कॉमास हटाएंगे, इन्वर्टेड कॉमास हटा के हम क्या लगाएंगे, that. Anita said that, I की जगह क्या हो जाएगा, क्योंकि लड़की है तो क्या आ जाएगा, she. राइट की हमें कौन सी फॉर्म लिखनी है, second form, she wrote in the evening, as it is आ जाएगा।
नाउ इसी को हम दूसरे तरीके से देखते हैं। अगर वर्ब के साथ यहाँ पर कोई कुछ दिया हुआ हो, कोई भी सब्जेक्ट दिया हुआ हो, ऑब्जेक्ट दिया हुआ हो, जैसे टू मी, टू हिम, तब क्या होगा, यहाँ पर सेड की जगह क्या लगेगा, told. Anita told me, Anita said to me की जगह क्या हो गया, Anita told me that she, तो आई की जगह क्या आ जाएगा, she, right की जगह क्या आ जाएगा, wrote in the evening, right. Now next one is they said we play cricket. तो दे मतलब उन्होंने कहा, वो क्रिकेट क्या करते हैं, खेलते हैं। तो दे सैड, इन्वर्टेड कॉमास हटाया हमने, क्या लगा दिया, that. They said that, we की जगह क्या आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दे यूज़ हुआ है, ज़्यादा लोग हैं तो वी की जगह क्या हो जाएगा, दे। तो वी की जगह क्या आएगा use, they play, second form लगाएंगे तो प्लेड हो जाएगा और क्रिकेट हम एज इट इज़ लिख देंगे। So they said that they played cricket. अब कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो आपको हमेशा पते हो, पता होने चाहिए कि जब भी हम चेंजेस करते हैं डायरेक्ट INDIRECT, डायरेक्ट सेंटेंस को INDIRECT में, तो किस तरीके से चेंजेस करते हैं। जैसे विल आता है तो उसको हमें वुड में चेंज करना है, नाउ आएगा देन में चेंज करेंगे, दिस को दैट में, दीज को दोज में करेंगे, हेयर को देयर में, टू नाइट को दैट नाइट में, टुडे को that day, last night the previous night, मतलब जो पहले नाइट है, जो एक पहली रात है, yesterday means the previous day, जो एक पहला दिन है, tomorrow means the next day, जो आना, आने वाला दिन है, जिसको हम फॉलोइंग डे भी बोलते हैं। Then last week the previous week, next week the following week, last month the previous month, next month a month after. Ago के लिए हम यूज़ करेंगे प्रीवियसली या फिर बिफोर। तो ये आप बिल्कुल रट लीजिएगा क्योंकि ये वर्ड्स आपके कहीं नहीं जाने वाले और हर एक सेंटेंस में आपको मिलेंगे। अगर डायरेक्ट INDIRECT को ट्रिकी बनाना होता है तब इन सबको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो आप इनको याद कर लीजिएगा, आपको ताउम्र आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे ये। अब सबसे पहले देखते हैं हम प्रेजेंट इंडेफिनिट को पास्ट इंडेफिनिट में कैसे चेंज करते हैं। तो पहला है he said I work in Paris, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमास में है। तो he said, इन्वर्टेड कॉमास हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, दैट. आई की जगह ही आएगा क्योंकि यहाँ पर ही यूज हुआ है। He worked in Paris. Next is present continuous को पास्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज करेंगे। He said I am working, sentence ये है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का। अब इसको हम पास्ट कॉन्टिन्यूअस में कैसे चेंज करेंगे, he said that he was working. तो I am की जगह, आई की जगह ही यूज़ हुआ है क्योंकि यहाँ पर ही था। एम की जगह क्यों क्या यूज़ हुआ है, वॉज या वर यूज़ होगा, ठीक है, क्योंकि यह सिंगल पर्सन था तो इसलिए वॉज यूज़ हुआ है। Next one is present perfect को हमें किसमें चेंज करना है, पास्ट परफेक्ट में। My father said I have worked, तो my father said that he had worked. Past perfect में क्या होगा, हम क्या लगाएंगे, हैड लगाएंगे, ठीक है। पास्ट कॉन्टिन्यूस में हम क्या लगाएंगे, वाज लगाएंगे या फिर वर लगाएंगे। जब बहुत सारे लोग होंगे तब वर लगाएंगे, एक की बात की जाएगी तो वॉज लगाएंगे। अब यहाँ पर है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस को पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चेंज करना है। तो प्रेजेंट परफेक्ट, जो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस होता है उसमें हैव बीन यूज़ होता है, तो हम जब पास्ट में इसको चेंज करेंगे तो ये हैड बीन में चेंज हो जाएगा, ठीक है। और बाकी का जो हमारा सेंटेंस है वो एज इट इज़ रहेगा। Honey said I have been working since morning, तो हम क्या कहेंगे, हनी सेड दैट ही, क्योंकि लड़का है तो he had been working since morning, right. अब पास्ट इंडेफिनेट को हमें किस में चेंज करना है, पास्ट परफेक्ट में। तो my father said I went to Goa, ठीक है। अब ये यहाँ पर जो वेंट है ये कौन सी फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है वर्ब की, ठीक है। लेकिन जब पास्ट इंडेफिनेट को हम पास्ट परफेक्ट में चेंज करते हैं तब क्या होता है, वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, थर्ड फॉर्म आती है। तो my father said that I की जगह he had gone to Goa, ठीक है, he had gone to Goa, तो थर्ड फॉर्म आ गई वेंट की और हैड के साथ आपकी वर्ब आ जाएगी। Now next one is past continuous को जब आप पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चेंज करेंगे तो क्या होगा, they said we were going, ठीक है, वो जा रहे हैं, तो they said that they had been going, वो जा रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर हैड बीन का यूज़ होगा पास्ट परफेक्ट में, ठीक है। पास्ट परफेक्ट में याद रखना हैड बीन का यूज़ होगा, right. Now next one is past perfect तो को जब आप चेंज करेंगे तो वो पास्ट परफेक्ट में ही चेंज होगा। He said I had done my work, तो क्या होगा, he said that he had done his work, क्योंकि माई तो नहीं आएगा यहाँ पे, माई को हम चेंज करेंगे हिज में। हिज क्यों गया, क्योंकि यहाँ पर ही था। तो इस तरीके से ये जो रूल्स हैं अगर आप इनको अच्छे से कर लोगे तो आपका कहीं भी कोई भी डायरेक्ट INDIRECT कभी भी गलत नहीं होगा। और फिफ्थ क्लास में अभी यही तक आएगा, और जो फ्यूचर टेंस होता है वो आपका सिक्स से स्टार्ट करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर रहे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और इसकी वर्कशीट मैं बहुत जल्दी अपलोड करूँगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।